Hello everyone, my name is Pooja Meena. Today our topic is examination of semen. Semen examination का इंट्रोडक्शन अपन स्टार्ट कर चुके थे। एक बार उसको क्विक रिवाइज करेंगे एंड आज का जो अपना मेन टॉपिक रहेगा वो कलेक्शन एंड ट्रांसपोर्टेशन रहेगा कि सीमन को जो कलेक्शन करा जाता है तो कैसे करा जाता है एंड उसको लेबोरेटरी में ट्रांसपोर्ट जो करने का ड्यूरेशन होता है वो मैक्सिमम कितना होता है। उससे पहले अपन जो पुराना था उसको अपन एक बार रिवाइज करेंगे कि SEMEN EXAMINATION के इंट्रोडक्शन में अपन ने क्या क्या देखा था। देखो SEMEN EXAMINATION के इंट्रोडक्शन में मैंने आपको बताया था कि जो SEMEN होता है उसी को अपन क्या बोलते हैं, उसी को अपन सेमिनल फ्लूइड के नाम से जानते हैं। और वो क्या होता है, वो generally male tract, main genital tract से क्या होता है, इमिटेड होता है एंड उसमें क्या होती है, स्पर्म्स होती है जो क्या करती है, फीमेल ओवा को फर्टिलाइजिंग करने में हेल्प करती है। ये जनरल प्रोसेस मैं आपको कल भी समझाया था क्योंकि ये, ये जो प्रोसेस होता है वो किस लिए करा जाता है कि जो जनरेशन है उसको आगे मेंटेन कर सके। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था इसका, उसके बारे में अपन ने बात करी थी कि इसके इंडिकेशंस की अपन बात कर रहे थे कि SEMEN के जो इंडिकेशंस होते हैं SEMEN ANALYSIS के वो क्या-क्या होते हैं, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। क्योंकि मैंने आपको कल ही समझाया था कि SEMEN EXAMINATION परफॉर्म करने के ये बेसिक रीजंस होते हैं, SEMEN, SEMEN ANALYSIS को परफॉर्म करने के बेसिक रीजन थे अपने पास में इंडिकेशंस, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट था अपने पास में इनफर्टिलिटी को चेकआउट करना, ठीक है। नेक्स्ट था वेसेक्टोमी, अगर किसी जो पर्सन है उसने परफॉर्म करवाई है, ठीक है, तो उसमें अपन नेक्स्ट क्या करते हैं, एब्सेंस ऑफ द, मतलब उसमें अपन डिटेक्ट करते हैं कि सी, उसका टेस्ट लगाते हैं, उसमें टेस्ट में अपन डिटेक्ट करते हैं कि अगर SEMEN की एब्सेंस मिलती है, दैट मीन जो वेसेक्टोमी परफॉर्म करी है वो कंफर्म हो चुकी है। नेक्स्ट अपने पास में डिसप्रूव करना होता है अपन को पैटे, पैटर्निटी को, यानी जो मेल, जो मेल या जो फादर होता है, ठीक है, जिसके ऊपर जनरली मैंने आपको बताया था कि जो अपना जो सोसाइटी होती है वो ब्लेम करती है कि उसमें कोई भी खामी है या जो भी है, उसको लेके अपन बेसिकली क्या करते हैं, SEMEN ANALYSIS को परफॉर्म करते हैं। एंड नेक्स्ट मैंने आपको इंपॉर्टेंट बताया था एक और medico legal cases like rape वगैरह में जनरली क्या करता है, SEMEN EXAMINATION परफॉर्म करना मोस्ट कॉमन होता है। एंड कोई भी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करना हो तभी क्या करा जाता है, SEMEN ANALYSIS को परफॉर्म करा जाता है। नेक्स्ट उसके बाद में मैंने आपको बताया था कि contribution to the semen volume, semen volume में किसका मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन होता है। वैसे जनरली ये जो पोर्शन होता है अपना फिजियोलॉजी का पोर्शन होता है कि कैसे SEMEN की फॉर्मेशन होती है और कौन सा जो ऑर्गन है वो कितना पार्टिसिपेट करता है। तो मैं आपको फिर भी बता देती हूँ कि जो टेस्टिस और एपिडिडाइमिस होती है वो जनरली टेन परसेंट तक जो पार्टिसिपेट करती है। सेमिनल वेसिकल का मेजर होता है जो फिफ्टी परसेंट अप्रॉक्सीमेटली पार्टिसिपेट करती है। एंड नेक्स्ट होता है अपने पास में प्रोस्टेट जो फोर्टी परसेंट के अप्रॉक्स पार्टिसिपेट करता है। एंड लास्ट में जो ग्लैंड्स होते हैं, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड्स हो गया या फिर यूरेथ्रल ग्लैंड्स हो गए, वो टू टू फाइव परसेंट तक वो कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं इसमें। देन उसके बाद में मैंने आपको कुछ टर्मिनोलॉजी के बारे में बताया था, जो आप टर्मिनोलॉजी मेरे पुराने लेक्चर से समझ सकते हो कि जो मैंने आपको टर्मिनोलॉजी समझाई थी वहाँ पे।
जो आज का अपना मेजर टॉपिक था वो सैंपल कलेक्शन एंड ट्रांसपोर्ट के सैंपल कलेक्शन कैसे करा जाता है और उसका ट्रांसपोर्टेशन कैसे करा जाता है। तो जस्ट इमेजिन मैंने यहाँ पे एक लेबोरेटरी बना रखी है, ठीक है। उस लेबोरेटरी में क्या होगा, कोई भी पेशेंट अपने पास में आता है तो सबसे पहले वो रिसेप्शन में जाता है, ठीक है। रिसेप्शन में जाने के बाद में उस पेश जो पेशेंट है वो अपना वहाँ पे नाम, ठीक है, किस डेट को वो गया है, ठीक है, अपने फ़ोन नंबर, किस क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए वहाँ पे गया है, वो सारी डिटेल रिसेप्शन में मेंशन करवाता है। मेंशन करवाने के बाद में उसको पेशेंट रूप में उसको सिटिंग करने के लिए यहाँ पे बोल दिया जाता है कि आप वहाँ पे सिटिंग कीजिए, जब आपका नंबर आएगा तब आपको बुला लिया जाएगा। देन जैसे उस पेशेंट का नंबर आता है तो वो लेबोरेटरी में जाता है एंड लेबोरेटरी में जाने के बाद में उसको वहाँ पे जो अपना कंटेनर, जो कंटेनर होता है, ठीक है, वो कंटेनर उसको प्रोवाइड करवाया जाता है। जो कंटेनर होता है सीमन कलेक्शन का, वो ऑलमोस्ट जो यूरिन सैंपल कलेक्शन का होता है वैसा ही वो होता है, ठीक है। तो वहाँ से वो लेबोरेटरी से क्या करता है, वो जो है कंटेनर कलेक्ट करता है। कंटेनर कलेक्ट करने के बाद में सैंपल कलेक्शन रूम में उसको भेजा जाता है। वहाँ पे वो अपना सैंपल कलेक्शन करके लेबोरेटरी में वो दोबारा से डिपॉजिट करता है। जब वो लेबोरेटरी में उसको डिपॉजिट करता है तो जो सैंपल का जो कंटेनर होता है वहाँ पे पूरा अपना डाटा मेंशन करता है, ठीक है, उसका पेशेंट का जो नंबर होता है या फिर अपना नाम मेंशन करता है पूरा कंप्लीट, साथ में किस क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए उसको दिया गया है वो मेंशन करता है, अपनी एज मेंशन करता है और किस डेट को उसने सैंपल प्रोवाइड करवाया है वो सारी डिटेल वो मेंशन करके लेबोरेटरी में उसको डिपॉजिट करता है। देन लेबोरेटरी में जो वहाँ पे वर्कर्स होते हैं, जो टेक्नीशियंस होते हैं, वो क्या करते हैं, आगे टेस्ट को परफॉर्म करते हैं और टेस्ट को परफॉर्म करने के बाद में जो पेशेंट का रिजल्ट आता है वो पेशेंट को बताते हैं। ये बेसिक क्राइटेरिया होता है। अगर कोई भी पेशेंट अगर उसी क्लिनिक में जाकर अपना सैंपल डिपॉजिट करवाता है तो, अब बट अगर नहीं होता है तो वो या तो अपने रूम से या फिर जो भी एस जो भी पास में जो भी लेबोरेटरी या जो भी कंफर्टेबल पोजीशन होती है वहाँ पे, उनको जनरली वहाँ से सैंपल कलेक्शन करने के लिए बोला जाता है। ये तो बेसिक मैंने आपको सारा क्राइटेरिया बता दिया कि क्राइटेरिया में क्या क्या होता है। अब इसको अपन एक बार देख लेते हैं कि एक्चुअली में क्राइटेरिया कैसे रखा जाता है। देखो सबसे पहले क्या होता है कि कोई भी पेशेंट जो लाइक मैंने भी आपको समझाया था रिसेप्शन में पोस्ट है, वहाँ पे उसको क्लियरली या तो रिटर्न या फिर ओरल इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कि उसको सैंपल को कैसे कलेक्ट करना होता है, ठीक है, उसको कैसे हैंडल करके लेके आना है और उसका जो ट्रांसपोर्टेशन है सीमन का वो कैसे करना होता है, ठीक है। इफ़ अगर वो लेबोरेटरी में परफॉर्म नहीं कर रहा है तो उसका ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन का जो क्राइटेरिया होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा। ये उसको बेसिकली इंस्ट्रक्शन दे दिए जाते हैं। अगर कोई भी जो पेशेंट है अगर वो जनरली किसी भी लेबोरेटरी या किसी भी हॉस्पिटल में वहाँ पर जाता है किसी भी डॉक्टर की कंसल्ट के अंदर, सबसे पहले क्या करना होता है, देखो जो सीमन स्पेसिमेन कलेक्शन करना होता है वो जनरली थ्री टू फाइव डेज़ के सेक्सुअल एब्सटेंस के बाद में ही क्या करा जाता है, सैंपल का कलेक्शन करा जाता है। ये जो ड्यूरेशन होता है वो मतलब मच बेटर होता है किसी भी टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए, जो SEMEN ANALYSIS को परफॉर्म करने के लिए। देखो अगर क्या होगा, इससे ज़्यादा ड्यूरेशन रखेंगे अपन, इससे लॉन्गर पीरियड का ड्यूरेशन रखते हैं तो क्या होता है कि जो स्पर्म की जो मोटालिटी होती है वो रिड्यूस्ड हो जाती है, ठीक है। थ्री टू फाइव डेज़ में तो नॉर्मल रिजल्ट्स मिलेंगे देखने को, बट अगर ड्यूरेशन ज़्यादा हो जाएगा तो स्पर्म की मोटालिटी रिड्यूस हो जाएगी। रिड्यूस होने की वजह से क्या होता है, इसकी जो स्पर्म की जो मोटालिटी होती है, मोटालिटी में क्या चेक करते हैं अपन, स्पर्म का मूवमेंट चेक करते हैं कि कितने स्पर्म कैपेबल है ओवा को, ओवा तक पहुँच के उसे फर्टिलाइज करने के लिए, ठीक है। तो उसकी जो मोटालिटी होती है वो कम हो जाती है अगर लॉन्गर ड्यूरेशन रखते हैं। इफ़ जो ड्यूरेशन होता है वो शॉर्टर होता है, कितना थ्री डेज से अगर ड्यूरेशन है वो कम होगा तो जो स्पर्म काउंट की कंसनट्रेशन होती है वो लो हो जाती है। तो इसीलिए जो बेसिक क्राइटेरिया रखा जाता है वो थ्री टू फाइव डेज़ का ही क्राइटेरिया रखा जाता है, जिसमें क्या होता है सैंपल कलेक्शन कलेक्ट करके लेबोरेटरी में EXAMINATION के लिए देना होता है। ज़्यादा होगा टाइम ड्यूरेशन तो मोटालिटी कम हो जाएगी, अगर सॉरी टाइम ड्यूरेशन कम होगा तो स्पर्म काउंट कंसनट्रेशन अपने पास में कम हो जाएगी। ये बेसिक होता है। अब मेन जो होता है प्रोसेस यहाँ से स्टार्ट होता है कि जो सीमन सॉरी जो सैंपल कलेक्शन का जो प्रोसेस होता है वो जनरली अपन मास्टरबेशन के थ्रू कलेक्ट करते हैं, और जो किसमें करा जाता है ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है, एक clean dry sterile leak proof wide mouthed plastic container में करा जाता है। सुनिए बिल्कुल कैसे होती है, क्लीन होनी चाहिए, ड्राई होनी चाहिए, उसके अंदर कोई भी लिक्विड या फिर उसके अंदर मॉइस्चराइजर नहीं होना चाहिए, स्टेराइल होनी चाहिए, बिकॉज अगर अपन को कोई भी कल्चर परफॉर्म करना है तो स्टेराइल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लीक प्रूफ होना ज़रूरी है, अगर उसमें से सैंपल बाहर आ जाएगा तो वो लीक, वो सैंपल बाहर आ जाएगा, तो जो सैंपल चाहिए था अपन को पूरी रिक्वायरमेंट के अंदर उतना सैंपल नहीं होगा अवेलेबल, तो टेस्ट परफॉर्म करने में दिक्कत होती है। वाइड माउथेड प्लास्टिक कंटेनर होना चाहिए, जो कंटेनर है उसका जो माउथ है वो थोड़ा लार्ज होना चाहिए, ऑर्डिनरी कंटेनर से थोड़ा सा माउथ जो होता है उसका थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। देन अगर सैंपल को मतलब अगर सैंपल कलेक्ट जो करा जा रहा है वो लैब मतलब जो लेबोरेटरी जैसे मैंने यहाँ पे बनाई थी वहाँ पे कलेक्ट ना होके कहीं आउटसाइड कलेक्शन हो रहा है, लाइक जो पेशेंट है वो कंफर्टेबल होता है कि मैं अपने घर से सैंपल कलेक्ट करके लेके आऊँगा, तो उसको विद इन वन आवर के अंदर लेबोरेटरी में उस सैंपल को लेके आना कंपलसरी होता है। विद इन वन आवर के अंदर लेबोरेटरी में उसको ला के सैंपल को देना ही होता है। बट अगर इन केस वो लेबोरेटरी में सैंपल दे रहा है तो कोई इशू नहीं होता है इसको लेके। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि जितना भी, जितना भी सैंपल कलेक्ट करा जाता है, जितना भी सैंपल इजैकुलेट करा जाएगा, ठीक है, उस पूरे सैंपल को जो उस कंटेनर में लेना होगा, जितना भी सैंपल इजैकुलेट होगा वो सारा का सारा क्या होना चाहिए, कंटेनर में होना चाहिए। स्पेशली जो फर्स्ट, जो फर्स्ट पोर्शन का, जो फर्स्ट पोर्शन होता है उसको स्पेशली कलेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि वो मोस्ट कंसनट्रेट होता है। लाइक मैक्सिमम जो स्पर्म्स अवेलेबल होंगे वो जो फर्स्ट पोर्शन होगा उसी में ही वो अवेलेबल होते हैं अपने पास में, ठीक है। इसलिए हाईएस्ट नंबर कहाँ पे देखने को मिलेगी, फर्स्ट पोर्शन में देखने को मिलेगा।
तो ये तो बेसिक जो प्रोसेस हो चुका है कि सैंपल कलेक्शन कैसे करा जाता है। सैंपल कलेक्शन करने के बाद में, सॉरी, सैंपल कलेक्शन जो करने के बाद में उसको कितनी ड्यूरेशन तक लेबोरेटरी में लाना होता है, जो अपन कंटेनर यूज़ करते हैं वो कंटेनर कैसी होती है, क्लीन, ड्राई, स्टेराइल होती है, लीक प्रूफ होती है एंड लीक प्रूफ के साथ साथ में वो वाइड माउथेड भी वो कंटेनर होना ज़रूरी है। अब नेक्स्ट देखते हैं इसके ट्रांसपोर्टेशन के। ट्रांसपोर्टेशन का क्या क्राइटेरिया होता है। इफ़ अगर जो सैंपल कलेक्ट किया गया है वो कहाँ है, अगर मतलब आउटसाइड या होम पे हो या कहीं पे भी जहाँ पे भी जो पेशेंट कंफर्टेबल हो वो अगर वहाँ पे है तो वहाँ से वन ड्यूरेशन का जो एक घंटा मैंने आपको बताया था कि एक घंटे में तक लैब जो लेबोरेटरी वहाँ तक लाने का जो ड्यूरेशन होगा उस ड्यूरेशन का जो ट्रांसपोर्टेशन है उसकी एक टेक्निक होती है, वो टेक्निक को फॉलो करना होता है। तो अपन ट्रांसपोर्टेशन को देखते हैं नेक्स्ट। अब जो नेक्स्ट टॉपिक अपना है वो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सैंपल। सैंपल का कैसे ट्रांसपोर्टेशन करना होगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जो भी स्पेसिमेन जो कलेक्ट करा है उस स्पेसिमेन को एज एज पॉसिबल क्लोजली कहाँ रखना होता है, बॉडी टेम्परेचर के अप्रॉक्सीमेटली रखना होगा, ठीक है। यानी बॉडी टेम्परेचर के अप्रॉक्सीमेटली रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो कि अपना थर्टी सेवन डिग्री टेम्परेचर होता है। उसके लिए बेसिकली क्या करा जाता है, जो जिस पेशेंट का जो सैंपल है उस वो जनरली क्या करता है, अपनी पॉकेट के अंदर उस सैंपल को रख लेता है। उससे क्या होता है कि बॉडी की जो वार्म अप होती है, ठीक है, वो क्या मिल जाती है, उस सैंपल को मिलती रहती है, और जो अप्रॉक्सीमेटली क्या होता है वो अपने बॉडी टेम्परेचर के पास ही रहता है। इसलिए जनरली जो पेशेंट होता है उसको यही बोला जाता है कि आप उसको कंटेनर को बिल्कुल सीधा अपनी पॉकेट के अप्रॉक्सीमेट पॉकेट में ही रखें। नेक्स्ट क्या होता है, आइडियली तो जो टेस्ट परफॉर्म करना होता है अपन को वो जनरली एडजॉइनिंग रूम पे ही परफॉर्म करना मच बेटर होता है। जो लेबोरेटरी के एडजॉइनिंग रूम्स होते हैं वहीं पे परफॉर्म करना बहुत मतलब वो मच बेटर ऑप्शन होता है, क्योंकि जो टाइम ड्यूरेशन अगर इंक्रीज हो जाता है, मान लो वन आवर से ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, तो जो सैंपल है वो अपने लिए यूजफुल नहीं होता है। वो सारे टेस्ट अपन आगे बाद में देखेंगे कि कौन कौन से टेस्ट में ऐसा होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात होती है, जब सैंपल कलेक्शन कर रहा होता है पेशेंट तो उसको जनरली बोला जाता है कि जो कॉन्डम्स होते हैं, जो ऑर्डिनरी कॉन्डम्स होते हैं, उनको जनरली यूज़ नहीं करना होता, बिकॉज उनमें क्या होता है, उनमें स्पर्मिसाइडल एजेंट होता है, ठीक है, जो क्या करता है, स्पर्म्स की डेथ कर देता है, ठीक है, स्पर्म्स की क्या कर देता है, वो डेथ कर देता है। तो जनरली जो भी ऑर्डिनरी कॉन्डम्स होते हैं उनको यूज़ नहीं करा जाता, उनके लिए स्पेशल टाइप की मतलब कॉन्डम्स होती है जो अवेलेबल करवाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट जो अपने पास में नेक्स्ट मेथड होता है इसी का, जो इजैकुलेशन करा जाता है वो जनरली कॉइटस के थ्रू भी नहीं करना चाहिए। उससे क्या होता है, जो फर्स्ट पोर्शन होता है वो जनरली लूज हो जाता है। फर्स्ट पोर्शन होता है वो क्या हो जाता है, लूज हो जाता है, और लूज होने की वजह से जो मोस्ट अमाउंट जो चाहिए था, मोस्ट कंसनट्रेट जो सैंपल चाहिए होते हैं वो अपन को मतलब जो स्पर्म की क्वांटिटी चाहिए होती है वो नहीं मिल पाती। लाइक मैं आपको पहले ही बताया था कि जो फर्स्ट पोर्शन होता है वो क्या होता है, मोस्ट कंसनट्रेट होता है, उसमें क्या होता है, maximum number of sperms present होते हैं। इसलिए जो कोइटस के थ्रू भी इसको परफॉर्म करना मच बेटर नहीं होता है, क्योंकि फर्स्ट पोर्शन एजैकुलेट हो जाएगा तो जो प्रॉपर अमाउंट में जो स्पर्म की जो क्वांटिटी होती है वो नहीं मिल पाती है। तो जनरली इस मेथड को भी अपन यूज़ नहीं करते हैं।
नेक्स्ट अपने पास में आता है एक इंपॉर्टेंट पार्ट। अगर जो कोई भी पेशेंट था जिसको जनरली जो SEMEN ANALYSIS परफॉर्म करवा रहा था उसके जनरली दो कंसेक्यूटिव सैंपल्स का टेस्ट परफॉर्म करा जाता है, ठीक है। फर्स्ट लाइक जिसके बारे में अभी तक बात कर रहे थे उसका रिजल्ट इन केस एबनॉर्मल आता है, बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल रिजल्ट अपने पास में देखने को मिलता है, तो उस पेशेंट को दोबारा टू टू थ्री वीक्स के बाद में उसको दोबारा बुलाया जाता है एंड जो बेसिक क्राइटेरिया अपन स्टार्टिंग से देखा है वही क्राइटेरिया उसको दोबारा समझाया जाता है और दोबारा से उसका पूरा परफॉर्म, उसका जो टेस्ट है वो पूरा परफॉर्म करा जाता है। ये था बेसिक क्या क्या था। हाँ, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं जनरली मैंने यहाँ पे लिखी नहीं, मैं आपको समझा देती हूँ कि क्या क्या जो इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान रखना होता है जब जो सैंपल है वो अपने पास में आता है लेबोरेटरी के अंदर। देखो बेसिक बात ये है कि अगर कोई भी सैंपल लेबोरेटरी में आता है तो वो जो सैंपल है वो किसी भी कंटामिनेटेड हो सकता है किसी भी सेक्सुअल ट्रांसमिट डिजीज से, जैसे लाइक एड्स हो गया, ठीक है, सिफिलिस हो सकता है, वो ऐसे कोई भी कंटामिनेटेड हो सकता है किसी भी डिजीज़ के थ्रू। तो ये बेसिक होता है कि जब भी किसी भी सैंपल को हैंडल करते हैं तो हैंडल करते वक्त क्या होना चाहिए, मैक ग्लव्स वगैरह है या जितनी भी पूरी प्रिकॉशंस होती है, यूनिवर्सल प्रिकॉशंस का अपन लेक्चर देखेंगे आगे, तो सारी यूनिवर्सल प्रिकॉशंस को रखनी चाहिए। नेक्स्ट, डायरेक्टली जो सैंपल है उसके कॉन्टैक्ट में नहीं जाना चाहिए। अगर आप बिना ग्लव्स है तो सैंपल को डायरेक्टली कॉन्टैक्ट नहीं करना चाहिए। हमेशा ग्लव्स पहन के ही किसी भी टेस्ट को परफॉर्म करना जो मेजर क्राइटेरिया होता है। जो ग्लव्स जनरली यूज़ करते हैं वो डिस्पोजल डिस्पोजेबल ग्लव्स को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि डिस्पोजेबल ग्लव्स को एक बार यूज़ करने के बाद में जनरली उनको थ्रो कर सकते हैं ताकि उससे भी कोई भी आगे फर्दर डिजीज़ होने की मतलब डिजीज़ कोज होने की नीड नहीं होती है। नेक्स्ट होता है अपने पास में जब लेबोरेटरी में कोई भी जो है वहाँ पे टेक्नीशियन वर्क करता है तो प्रॉपर तरीके से उसको क्या करना चाहिए, उसको पूरा कंप्लीट गाउन पहनना चाहिए या कोट पहनना चाहिए, ताकि इन केस कोई भी जैसे लाइक वहाँ पे सैंपल गलती से भी गिर जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो जो है वहाँ पे टेक्नीशियन जो वर्क कर रहा है वो अपने आप को सेफ रख सके इन सभी चीज़ों से। नेक्स्ट होता है कि कभी भी माउथ पिपेटिंग नहीं करनी चाहिए। माउथ पिपेटिंग से क्या होगा, सैंपल इनसाइड जा सकता है, इसलिए हमेशा मैकेनिकल पिपेट्स का यूज़ करना चाहिए किसी भी सैंपल को ट्रांसफ़र करने के लिए। और जिस लेबोरेटरी में जनरली वर्क करो वहाँ पे कोई भी खाना पीना या स्मोकिंग लाइक की कोई भी एक्टिविटीज़ परफॉर्म नहीं करनी चाहिए, उससे जनरली जो भी वहाँ पे जो टेक्नीशियन या जो भी डॉक्टर्स हैं उनको हार्म हो सकता है। तो ये आज के लेक्चर की बेसिक बात मैंने आपका बताई थी। नेक्स्ट अपन स्टार्ट करेंगे इसके फिजिकल EXAMINATION की SEMEN ANALYSIS का फिजिकल EXAMINATION क्या क्या होता है। थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी मेरी तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल्स को, और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी एक मच बेटर नॉलेज मिल सके। Thank you so much for watching.